तो आज हम बनाने जा रहे हैं मुंग फली की सब्जी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले जिससे आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहें एक कटोरी मुंग फली को हमें भूनना है मुंग फली को हमें धीमी आज पर भूनना है मुंग फली अच्छे से भून जाने पर हम उसे ठंडा करेंगे और छिलके निकालकर मिक्सी में दरदरा पिसेंगे अब हमें कड़ाई में दो से तीन चमच तेल लेना है अब इसमें डालेंगे आधा चमच राई, एक चमच जीरा, मीठे नीम की पत्ती, दो से तीन बारिक कटा प्याज, हरी मिर्ची, अध्रक लसुन का पेस्ट डाल कर मिक्स करेंगे त्याज, हरी मिर्ची और अध्रक लसुन के पेस्ट कर में अच्छे से भूना है त्याज अच्छे से गुल्डन ब्राउन होने पर अब हम इसमें डालेंगे आधा चमच हल्दी, दो चमच लाल मिर्च पाउडर, एक चमच कश्मिरी लाल मिर्च पाउडर, एक चमच गरम मसाला, आधा चमच काला होममेट गरम मसाला, और नमक डालकर सभी मसाले मिक्स करें अब हम इसमें एड़ करेंगे दरदरा पिसा हुआ मुंगफली का पाउडर सभी को अब हम रोस्ट करेंगे सभी चीजा अब हम रोस्ट करेंगे अच्छे से मिक्स हो जाने पर अब हम हराधनिया डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे और गरम पानी डालकर जल्दी जल्दी चलाएंगे थोड़ा और पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे अच्छे से सबी चीजे मिक्स करने के बाद अब हम थोड़ी देर के लिए धक्कन लगा कर पकाएंगे धक्कन खोलेंगे देखिये सबजी ने कितना अच्छा सा तेल रिलीस किया है इतका मतलब सबजी अच्छे से पक गई है और हमारी मुंगफली की सबजी तयार है घर पर अगर सबजी ना हो तो ये एक अच्छा ऑप्शन है आप भी इसे जरूर बना कर देखिए तो मुझे उम्मीद है आपको ये सिंपल सी रेसिपी जरूर पसंद आई होगी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजे और कमेंट सेक्षन में मुझे जरूर बताए मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा और अब मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तिल दन बगए